जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे इस प्लेटफॉर्म पर। आज मैं लेकर आया हूँ Army gd Exam के अंदर आने वाले क्वेश्चनों का एक मॉडल पेपर, जिसके अंदर हम पूरे 50 क्वेश्चन जीके, साइंस, मैथ और रीजनिंग के लेकर आए हैं। तो अगर आप भी इंडियन आर्मी के एग्जाम की तैयारी करते हो, ये पूरा पेपर आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट होने वाला है। अगर आप नए हो हमारे यूट्यूब चैनल पे, चैनल को सब्सक्राइब करना, अगर आपको वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करना। तो चलिए शुरू करते हैं बिना देर किए। अपना पहला पार्ट है सामान्य ज्ञान का, और सामान्य ज्ञान का पहला क्वेश्चन है कि बतौर कप्तान वनडे में पहला दोहरा शतक लगाने वाला खिलाड़ी कौन है? चार ऑप्शन दे रखे आपके सामने, रोहित शर्मा, मार्टिन गप्टिल, वीरेंद्र सहवाग या फिर क्रिस गेल। तो बतौर कप्तान वनडे में जो पहला दोहरा शतक है वो किसने लगाया था? ऑप्शन नंबर सी अपना करेक्ट आंसर हो जाएगा, वीरेंद्र सहवाग ने। ठीक है, और इससे एक क्वेश्चन बनता है कि वनडे में पहला दोहरा शतक लगाने वाला खिलाड़ी कौन था? तो फिर उसका आंसर होगा सचिन तेंदुलकर। और वर्ल्ड कप में पहला दोहरा शतक लगाने वाला जो पहला खिलाड़ी था वो क्रिस गेल था। ठीक है, तो तीनों क्वेश्चन अलग अलग है और तीनों का आंसर अलग अलग होंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है अपना कि भारतीय संविधान को कब अंगीकृत किया गया था? चार ऑप्शन दे रखे हैं इसके भी, 26 जनवरी 1950, 26 जनवरी 1950, 26 नवंबर 1949 या इनमें से कोई नहीं। तो भारतीय संविधान को कब अंगीकृत किया गया था? तो ऑप्शन नंबर सी अपना करेक्ट आंसर होगा इसका कि 26 नवंबर 1949 को। ठीक है, ध्यान रखना ये अंगीकृत किया गया था, यानी इस दिन बनकर तैयार हुआ था और इसको लागू किया गया था, तो उसका आंसर फिर होगा 26 जनवरी 1950 को। अगला क्वेश्चन अपना, पुलित्जर पुरस्कार किस क्षेत्र में प्रदान किया जाता है? चार ऑप्शन दे रखे इसके अभी, पत्रकारिता, विज्ञान, खेल या फिर उद्योग में। तो पुलित्जर पुरस्कार ये अमेरिका का एक प्रतिष्ठित पुरस्कार है जिसको 1917 में शुरू किया गया था और ये पत्रकारिता या समाचार पत्र के क्षेत्र में दिया जाता है। ऑप्शन नंबर ए अपना राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन अपना कि निम्न में से कौन अब भारत का एक राज्य नहीं है? चार ऑप्शन दे रखे हैं, तेलंगाना, सिक्किम, जम्मू कश्मीर और उत्तरांचल। तो इनमें से कौन सा एक भारत का राज्य नहीं है? तो ऑप्शन नंबर सी अपना करेक्ट आंसर हो जाएगा, जम्मू कश्मीर। ठीक है, जम्मू कश्मीर अब भारत का एक राज्य नहीं है, ये एक केंद्र शासित प्रदेश है। इसको 5 अगस्त 2019 को जम्मू कश्मीर के दो टुकड़े करके दो केंद्र शासित बना दिए गए थे, एक तो जम्मू कश्मीर और दूसरा लद्दाख। अब भारत के अंदर टोटल 28 राज्य हैं और 8 केंद्र शासित प्रदेश है, जबकि तेलंगाना, सिक्किम और उत्तरांचल, ठीक है, उत्तरांचल को उत्तराखंड भी कहते हैं, ये तीनों ही भारत के राज्य हैं। अगला क्वेश्चन अपना कि भारत की प्रथम अणुशक्ति संपन्न पनडुब्बी का नाम क्या है? चार ऑप्शन दे रखे हैं, विक्रांत, चक्र, विराट और कावेरी। तो भारत की जो पहली अणुशक्ति संपन्न पनडुब्बी थी वो थी ऑप्शन नंबर बी अपना करेक्ट आंसर हो जाएगा, आईएनएस चक्र। ठीक है, और भारत की जो खुद की अपनी जो पहली परमाणु शक्ति संपन्न पनडुब्बी थी उसका नाम आईएनएस अरिहंत था। दोनों अलग अलग क्वेश्चन है। ये आईएनएस चक्र ये रशिया की थी जिसको भारत ने 10 साल के लिए लीज पे लिया था।
नेक्स्ट क्वेश्चन अपना कि सुखना झील कहाँ स्थित है? चार ऑप्शन दे रखे हैं, गुजरात, उत्तराखंड, चंडीगढ़ या फिर राजस्थान। तो सुखना झील कहाँ पर है? ऑप्शन नंबर सी अपना करेक्ट आंसर हो जाएगा, चंडीगढ़ में। इस झील को चंडीगढ़ की शान भी कहा जाता है। अगला क्वेश्चन अपना, व्हाइट हाउस किस देश के शासनाध्यक्ष का निवास है? यानी व्हाइट हाउस में किस देश का अध्यक्ष निवास करता है? चार ऑप्शन दे रखे हैं, इंग्लैंड, अमेरिका, रूस और भारत। तो इनमें से व्हाइट हाउस के अंदर कौन रहता है? तो ऑप्शन नंबर बी अपना करेक्ट आंसर हो जाएगा, अमेरिका का जो राष्ट्रपति होता है उनका जो निवास स्थान है उसको व्हाइट हाउस कहा जाता है। अगला क्वेश्चन अपना, नाटो में ए को पूरा लिखने पर क्या बनता है? ठीक है, चार ऑप्शन दे रखे हैं, अथॉरिटी, अटलांटिक, अमेरिका या फिर एटम। तो नाटो की जो फुल फॉर्म होती है नॉर्थ अटलांटिक ट्रीटी ऑर्गेनाइजेशन। तो एक की फुल फॉर्म क्या आती है? अटलांटिक। ऑप्शन नंबर बी अपना करेक्ट आंसर हो जाएगा। और अभी जो रूस और यूक्रेन के जो बीच लड़ाई चल रही है उसका मेन कारण नाटो ही है, क्योंकि यूक्रेन चाहता है कि वो नाटो का हिस्सा बने और रूस चाहता है कि यूक्रेन कभी भी नाटो का हिस्सा ना बने। इसी की वजह से इन दोनों के बीच ये जंग चल रही है। अगला क्वेश्चन अपना, भारत किस महाद्वीप पर स्थित है? चार ऑप्शन दे रखे हैं, अफ्रीका, यूरोप, एशिया और ऑस्ट्रेलिया। तो भारत किस महाद्वीप का हिस्सा है? ऑप्शन नंबर सी अपना करेक्ट आंसर हो जाएगा, एशिया महाद्वीप में। एशिया महाद्वीप दुनिया का सबसे बड़ा महाद्वीप है और भारत भी इसी महाद्वीप के अंदर आता है। अगला क्वेश्चन अपना, स्टेच्यू ऑफ यूनिटी किस राज्य में स्थित है? चार ऑप्शन दे रखे हैं, गुजरात, उत्तराखंड, राजस्थान और कर्नाटक। ठीक है, तो स्टेच्यू ऑफ यूनिटी ये दुनिया की सबसे ऊंची मूर्ति है जो लगभग एक सौ बयासी मीटर ऊंची है और ये गुजरात में स्थित है। ऑप्शन नंबर ए अपना करेक्ट आंसर हो जाएगा। ये भारत के पहले उप प्रधानमंत्री और पहले गृह मंत्री सरदार वल्लभ भाई पटेल की मूर्ति है जो गुजरात में स्थित है। गुजरात की ये नर्मदा जिले में स्थित है। तो ध्यान रखना, किस जिले का भी पूछ सकते हैं, तो किस जिले में है ये? नर्मदा जिले में। अगला क्वेश्चन अपना, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना की गई थी किस वर्ष में? चार ऑप्शन दे रखे हैं, अठारह सौ पैंसठ, अठारह सौ सड़सठ, अठारह सौ पिचासी या फिर अठारह सौ सत्तासी के अंदर। तो इंडियन नेशनल कांग्रेस की स्थापना कब हुई थी? 28 दिसंबर अठारह सौ पिचासी को। ठीक है, इसकी स्थापना हुई थी मुंबई के अंदर और इसके संस्थापक थे ए ओ ह्यूम। ठीक है, और इसके जो पहले अध्यक्ष थे वो थे व्योमेश चंद्र बनर्जी। अगला क्वेश्चन अपना कि राजपुताना के निम्न राज्यों में से किसने अकबर की संप्रभुता स्वीकार नहीं की थी? चार ऑप्शन दे रखे हैं, आमेर, मेवाड़, मारवाड़ और बीकानेर। तो इनमें से कौन सा राजपुताना जो एरिया था, क्षेत्र था, जिसने अकबर की गुलामी या संप्रभुता स्वीकार नहीं की? तो ऑप्शन नंबर बी अपना करेक्ट आंसर हो जाएगा, मेवाड़। ठीक है, मेवाड़ के शासक महाराणा प्रताप ने कभी भी अकबर की संप्रभुता स्वीकार नहीं की थी।
अगला क्वेश्चन अपना, निम्नलिखित में से कौन से भारतीय राज्य में प्रातःकाल में सूर्य की किरणें सबसे पहले पड़ती है? यानी ऐसा कौन सा भारत का राज्य है जहां पर सूर्य सबसे पहले निकलता है? चार ऑप्शन दे रखे हैं, त्रिपुरा, मेघालय, सिक्किम या फिर अरुणाचल प्रदेश। तो भारत में सबसे पहले सूर्य किस राज्य में निकलता है? ऑप्शन नंबर डी अपना करेक्ट आंसर हो जाएगा, अरुणाचल प्रदेश में। अगला क्वेश्चन अपना कि पोंगल त्योहार किस राज्य में मनाया जाता है? चार ऑप्शन दे रखे हैं, केरल, तमिलनाडु, कर्नाटक और तेलंगाना। तो इनमें से पोंगल किस राज्य का प्रमुख त्योहार है? तो ऑप्शन नंबर बी अपना करेक्ट आंसर हो जाएगा, तमिलनाडु का। जबकि केरल का जो प्रमुख त्योहार है वो ओणम है। और लास्ट क्वेश्चन है जीके का कि निम्नलिखित में से किस खेल में गेंद का इस्तेमाल नहीं किया जाता है? चार ऑप्शन दे रखे हैं, फुटबॉल, क्रिकेट, बैडमिंटन और टेनिस। तो इसमें से कौन सा खेल है जिसमें गेंद का इस्तेमाल नहीं होता है? इस क्वेश्चन का आंसर आप मेरे को कमेंट बॉक्स के अंदर देंगे कि इनमें से चारों में से कौन सा खेल है जिसमें गेंद का प्रयोग नहीं किया जाता है। सेकंड पार्ट है अपना जीके का, साइंस का, और साइंस का क्वेश्चन नंबर सोलह है कि यदि कांच को अचानक ठंडा किया जाए तो वह हो जाता है। ठीक है, अगर कोई कांच गर्म है अगर उसको एकदम से ठंडा कर दे तो वो हो जाता है। चार ऑप्शन दे रखे हैं, पारदर्शक, तन्य, मृदु या फिर भंगूर। तो अगर कांच को एकदम से अगर ठंडा करते हैं तो बिल्कुल भंगूर हो जाता है। ऑप्शन नंबर डी अपना करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन अपना कि रोगी की जैविक मृत्यु का अर्थ शरीर के किस अंग के ऊतक की मृत्यु का होना आता है। चार ऑप्शन दे रखे हैं, फेफड़ा, हृदय, मस्तिष्क या फिर वक्त। तो इनमें से किस अंग के मरने के बाद किसी भी रोगी की जैविक मृत्यु होती है? तो ऑप्शन नंबर सी अपना करेक्ट आंसर हो जाएगा, मस्तिष्क की। ठीक है, जिसका मस्तिष्क काम करना बंद कर देता है तो उस रोगी की जैविक मृत्यु कहलाती है वो। अगला क्वेश्चन अपना, अच्छा रेशम प्राप्त करने के लिए रेशम की कीट का पोषक पेड़ कौन सा है? चार ऑप्शन दे रखे हैं, बरगद, सहतूत, कपास या फिर गुड़हल। तो एक अच्छा रेशम प्राप्त करने के लिए रेशम कीट के जो रेशम का कीट होता है उसका पालन किस पेड़ पर होता है? तो ऑप्शन नंबर बी अपना करेक्ट आंसर हो जाएगा, सहतूत के पेड़ पर। अगला क्वेश्चन अपना, ट्रेकोमा शरीर के किस अंग को प्रभावित करता है? यानी ट्रेकोमा जो रोग है वो शरीर के किस अंग से संबंधित एक बीमारी है, इसको Hindi में रोहे रोग भी कहा जाता है। ठीक है, और ये किससे संबंधित है? चार ऑप्शन दे रखे हैं, कान, नाक, आंख और हाथ पैर। तो ट्रेकोमा रोग शरीर के किस अंग से संबंधित है? ऑप्शन नंबर सी अपना करेक्ट आंसर हो जाएगा, आंखों से। ये बैक्टीरिया से होने वाला एक संक्रमण रोग है। अगला क्वेश्चन अपना, हीटर से पूरा कमरा निम्न में से किस विधि से गर्म होता है? चार ऑप्शन दे रखे हैं, विकिरण, संवहन, चालन या फिर ये सभी। तो हीटर से जो कमरा गर्म होता है वो किस विधि से होता है? ऑप्शन नंबर बी अपना करेक्ट आंसर हो जाएगा, संवहन विधि से। ठीक है, संवहन ऊष्मा के संचरण की वे विधि है जिससे ऊष्मा गैसों के माध्यम से ट्रेवल करती है। ठीक है, और जो सिगड़ी से जो पूरा कमरा गर्म होता है, ध्यान रखना वो विकिरण विधि से गर्म होता है। ठीक है, विकिरण मतलब किरणों के माध्यम से ऊष्मा का प्रसार होता है।
अगला क्वेश्चन अपना, वे ताप जिस पर केल्विन और फ़ारेनहाइट तापमापी समान पाठ बताते हैं। चार ऑप्शन दे रखे हैं, तीस पॉइंट पच्चीस, पाँच सौ चौहत्तर पॉइंट पच्चीस, तीन सौ तेरह या फिर चालीस। तो ऐसा कौन सा टेम्परेचर है जिस पर केल्विन और फ़ारेनहाइट बराबर होते हैं? तो ऑप्शन नंबर बी अपना करेक्ट आंसर हो जाएगा पाँच सौ चौहत्तर पॉइंट पच्चीस। और आप मेरे को कमेंट बॉक्स के अंदर बताओ कि ऐसा कौन सा टेम्परेचर है जिस पर सेल्सियस और फ़ारेनहाइट दोनों बराबर तापमान बताते हैं। इस क्वेश्चन का आंसर आप मेरे को कमेंट बॉक्स के अंदर देंगे। अगला क्वेश्चन अपना, जेली फिश किस संघ का उदाहरण है? चार ऑप्शन दे रखे हैं, टोनीफोरा, पोरीफोरा, निडेरिया या फिर प्रोटोजोआ। तो जेली फिश है वो किस संघ का जीव का उदाहरण है? तो ऑप्शन नंबर सी अपना करेक्ट आंसर हो जाएगा, वो निडेरिया संघ का एक प्राणी है। अगला क्वेश्चन अपना, हरगोविंद खुराना को किस आविष्कार के लिए सम्मानित किया गया था? चार ऑप्शन दे रखे हैं, प्रोटीन संश्लेषण, जीन संश्लेषण, नाइट्रोजन क्षारों का संश्लेषण या इनमें से कोई नहीं। तो डॉक्टर हरगोविंद खुराना को किस आविष्कार के लिए उन्हें नोबेल पुरस्कार से सम्मानित किया गया था? तो ऑप्शन नंबर बी अपना करेक्ट आंसर हो जाएगा, जीन संश्लेषण या फिर जेनेटिक कोड या जेनेटिक कोड के लिए इनको 1968 के अंदर नोबेल पुरस्कार से सम्मानित किया गया था और चिकित्सा विज्ञान के अंदर इन्हें ये पुरस्कार मिला था। अगला क्वेश्चन अपना, किसी अमलगम का एक घटक सदैव होता है। चार ऑप्शन दे रखे हैं, आयरन, कॉपर, जिंक और मरकरी। ठीक है, तो कोई भी अमलगम होता है उसका एक जो घटक होता है वो हमेशा ही पारा होता है। ऑप्शन नंबर डी अपना करेक्ट आंसर हो जाएगा। मरकरी को Hindi में क्या बोलते हैं? पारा। अगला क्वेश्चन अपना, अल्फा और बीटा किरणों की खोज किसने की थी? चार ऑप्शन दे रखे हैं, डॉल्टन, रॉन्टजन, रदरफोर्ड और विलार्ड। तो इन वैज्ञानिकों में से अल्फा, बीटा और इसके साथ एक किरण और आती है गामा किरण। ठीक है, इन तीनों किरणों की खोज ऑप्शन नंबर सी अपना करेक्ट आंसर हो जाएगा, रदरफोर्ड द्वारा की गई थी। अगला क्वेश्चन अपना, रडार सिस्टम में उपयोग में लाई जाने वाली तरंगे होती है। चार ऑप्शन दे रखे हैं, इंफ्रारेड, रेडियो, पैराबैंगनी या फिर सूक्ष्म तरंगे। तो जो, जो रडार सिस्टम होता है जिससे हवाई जहाज जो उड़ते हुए जहाज़ों का पता लगाते हैं, उसके अंदर किन तरंगों का प्रयोग करते हैं? तो ऑप्शन नंबर डी अपना करेक्ट आंसर हो जाएगा, माइक्रोवेव या सूक्ष्म तरंगों का प्रयोग किया जाता है। अगला क्वेश्चन अपना, आवेश का मात्रक क्या है? चार ऑप्शन दे रखे हैं, एम्पियर, कुलाम, हेनरी या फिर ओम। तो आवेश का मात्रक क्या है? ऑप्शन नंबर बी अपना करेक्ट आंसर हो जाएगा, कुलाम। ठीक है, अगला क्वेश्चन अपना, निम्नलिखित में से किसने लॉ ऑफ ऑक्टेव दिया था? ठीक है, Hindi में अगर ये क्वेश्चन और आए तो तत्वों के वर्गीकरण से संबंधित जो अष्टक नियम है वो किसने दिए थे? चार ऑप्शन दे रखे हैं, मेंडलीफ, न्यूलैंड्स, लेवोजियर या फिर डोबेराइनर। तो इनमें से लॉ ऑफ ऑक्टेव या अष्टक नियम का प्रतिपादन किसने किया था? तो ऑप्शन नंबर बी अपना करेक्ट आंसर हो जाएगा, न्यूलैंड्स ने।
अगला क्वेश्चन अपना, रॉकेट को चलाने में प्रयुक्त ईंधन क्या कहलाता है? चार ऑप्शन दे रखे हैं, बायोमास, कॉक, प्रणोदक या फिर कोल गैस। तो जो रॉकेट चलाने के लिए जो ईंधन होता है उसको कहा जाता है, ऑप्शन नंबर सी अपना करेक्ट आंसर हो जाएगा प्रणोदक। ठीक है, प्रणोदक क्या होता है? ये द्रव हाइड्रोजन और द्रव ऑक्सीजन, द्रव ऑक्सीजन, ठीक है, इन दोनों का जो मिश्रण होता है वो प्रणोदक कहलाता है। और लास्ट क्वेश्चन अपना साइंस का कि निम्न में से रासायनिक परिवर्तन है। चार ऑप्शन दे रखे हैं, उद्रुपातन, वाष्पन, गलन और विघटन। तो इनमें से रासायनिक परिवर्तन का उदाहरण क्या है? तो ऑप्शन नंबर डी अपना करेक्ट आंसर हो जाएगा विघटन, जबकि उद्रुपातन, वाष्पन और गलन ये तीनों ही भौतिक परिवर्तन के उदाहरण है। और यहाँ मैं वीडियो को रोकता हूँ थोड़ी देर के लिए, और आपसे एक ज़रूरी बात करनी है कि आप जो वीडियो देखते हैं वो यहीं तक देखते हैं, ज़्यादातर जो वीडियो है यहीं तक देखते हैं, और यहाँ तक वीडियो देखने वाले 90% स्टूडेंट नौकरी नहीं लगते हैं। ये चीज़ ध्यान रखना, ये मेरे पिछले पाँच साल के एक्सपीरियंस से बता रहा हूँ कि यहाँ तक जो वीडियो देखते हैं वो 90% नौकरी में नहीं लगते, क्योंकि नौकरी लगने के लिए आपका मैथ अच्छा होना ज़रूरी है, और जिसकी मैथ अच्छी है उसके 90% चांस है कि वो नौकरी लगेगा। ठीक है, आप अगर मैथ और रीजनिंग में 20 में से कम से कम 18 क्वेश्चन या 17 क्वेश्चन राइट करके नहीं आओगे तो दुनिया में आपको कोई भी नौकरी नहीं देगा। ये पिछले पाँच साल के एक्सपीरियंस से बता रहा हूँ मेरे कि आपको मैथ के अंदर परफेक्ट होना पड़ेगा, और अगर मैथ अगर आप नहीं करके आओगे तो आप भूल जाओ कि आपका जो वर्दी का सपना है वो पूरा होगा। ठीक है, एग्ज़ाम देखो काफ़ी टाइम से पेंडिंग चल रहे हैं, तो एग्ज़ाम के अंदर आपको पेपर थोड़ा टफ भी मिल सकता है और उस टफ पेपर के अंदर भी मेरिट जो है वो हाई जा सकती है। ठीक है, इसलिए आपको मैथ के अंदर कम से कम, कम से कम अगर आप बात करें तो कम से कम पंद्रह तो आपके राइट, रीजनिंग और मैथ दोनों के अंदर कम से कम पंद्रह तो आपके राइट होने ही चाहिए, तब जाकर आपको वो वर्दी मिलेगी जिसके लिए आप पिछले एक साल से मेहनत कर रहे हो। तो आप यहाँ आकर भले आपके यहाँ तीस में से तीस नंबर हो यहाँ तक, लेकिन फिर भी आप अगर मैथ के अंदर छोड़ कर आओगे या नहीं करके आओगे तो भूल जाओ कि आपका सपना पूरा होगा। तो मैथ ये चुन चुन के क्वेश्चन लाते हैं, इस टाइप के क्वेश्चन बार बार आते हैं, तो इस क्वेश्चन की आप प्रैक्टिस किया करो, तभी जाकर आपका जो सपना है वो पूरा हो सकता है। अगला पार्ट है अपना मैथ का, और मैथ का क्वेश्चन नंबर थर्टी वन है कि पाँच अंकों की वे बड़ी से बड़ी संख्या ज्ञात करो जो सात से पूर्णतः विभाजित होती है। तो देखो पाँच अंकों की बड़ी से बड़ी संख्या क्या होती है? निन्यानवे हजार नौ सौ निन्यानवे। ये संख्या है पाँच अंकों की सबसे बड़ी संख्या, लेकिन जरूरी नहीं कि इसके अंदर सात का भाग जाता ही हो, लेकिन हमें वो संख्या पता करनी है जिसमें सात का भाग जाता हो। तो हमें क्या करना है, सबसे पहले तो इसके अंदर सात का भाग दो। ठीक है, देखो सात एक कम सात बच गया यहाँ पर दो, अगला नंबर नीचे उतार दो उनतीस, सात चौक अट्ठाईस बच गया अपने पास एक, अगला नंबर नीचे उतार दो नौ, सात दूना चौदह बच गया अपने पास पाँच, अगला नंबर नीचे उतार दो नौ। ठीक है, देखो सात आटे छप्पन बच गया अपने पास तीन, अगला नंबर नीचे उतार दो नौ। ठीक है, तो यहाँ पर देखो उनचालीस में सात का भाग कितनी बार जाता है, सात पाँच पैंतीस, ठीक है। अब देखो यहाँ पर कितना बच रहा है अपने पास, चार, ठीक है। अगर ये चार बच रहा है इसका मतलब ये एक्स्ट्रा है, अगर ये चार नहीं होता तो इस संख्या में सात का भाग पूरा पूरा चला जाता। तो क्या करना है हमें, इसमें से इस चार को माइनस कर दो, जो निन्यानवे हज़ार नौ सौ निन्यानवे उसमें से चार को माइनस कर दो तो अपने पास बचता है निन्यानवे हज़ार नौ सौ पचानवे। अब नौ निन्यानवे हज़ार नौ सौ पचानवे पाँच अंकों की बड़ी से बड़ी संख्या है जो सात से पूर्णतः विभाजित होती है, तो ऑप्शन नंबर बी अपना करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन अपना, दो संख्याओं का योग 216 और महत्तम 27 है, तो ये संख्या क्या होगी। देखो इस क्वेश्चन को कैसे करते हैं, सबसे पहले उनका योग दे रखा है 216 और एच सी एफ महत्तम दे रखा है इनका 27, तो उन दोनों संख्याओं का जो टोटल, जैसे अपने पास एक को मान लेते हैं हम एक्स और एक को वाई मान लेते हैं, ठीक है। अब देखो इन दोनों का एच सी एफ कितना दे रखा है सत्ताईस, तो एक नंबर सत्ताईस एच सी एफ है, मतलब सत्ताईस दोनों में कॉमन नंबर है, तो एक हो गया अपने पास सत्ताईस एक्स और दूसरा हो गया सत्ताईस वाई, जिनका अगर हम टोटल करें तो कितना आना चाहिए दो सौ सोलह, ठीक है। अब देखो दोनों सत्ताईस कॉमन आ रहा है दोनों के अंदर, तो यहाँ बचा अपने पास एक्स प्लस वाई बराबर है दो सौ सोलह, सत्ताईस गुणा में कहाँ चला जाएगा भाग के अंदर। अब इसको काट दो तो देखो यहाँ पर सत्ताईस का भाग दो सौ सोलह के अंदर जाता है टोटल आठ बार, कितनी बार जाता है आठ बार। अब देखो अपने पास यहाँ पर x प्लस वाई बराबर है आठ, तो आठ के ऐसे दो टुकड़े करने हैं जो आपस में कटने नहीं चाहिए। जैसे देखो आठ के अगर मैं पहले टुकड़े करता हूँ एक और सात, ठीक है, दूसरा करते हैं हम दो और छः, तीसरा करते हैं तीन और पाँच, और चौथा करते हैं चार और चार, ठीक है। अब वापस अगर आगे जाएंगे तो पाँच और तीन होगा जो ऑलरेडी अपने पास आ चुका है, तो यहाँ पर आगे नहीं जाना है। अब देखो इनमें से दो और छः और चार चार ये तो कटता है, यानी ये नहीं हो सकते आठ के टुकड़े दो। अपने पास बचा एक अनुपात सात और दो अनु, तीन अनुपात पाँच, ठीक है। तो अगर सवाल यहाँ पूछे कि दो संख्याओं का योग दो सौ सोलह है और एच सी एफ सत्ताईस है, तो बताओ उन संख्याओं के कितने जोड़े या युग्म बनाए जा सकते हैं, तो फिर उसका आंसर हो जाएगा दो जोड़े बनाए जा सकते हैं या दो युग्म बनाए जा सकते हैं। लेकिन यहाँ हमसे पूछ रहा है वो नंबर, वो संख्या कौन सी है, ठीक है। तो यहाँ पर देखो इसका एच सी एफ कितना है सत्ताईस, तो सत्ताईस से इसको भी गुणा कर दो और इसको भी सत्ताईस से गुणा कर दो, यहाँ भी सत्ताईस से इसको गुणा कर दो और यहाँ भी सत्ताईस से गुणा कर दो। तो सत्ताईस को एक से गुणा करेंगे तो सत्ताईस और सत्ताईस को सात से गुणा करेंगे तो सात सात पचास, हासिल का चार, चौदह और चार अट्ठारह, यानी वो दो नंबर क्या होंगे, या तो सत्ताईस और एक सौ नवासी होंगे, या फिर सत्ताईस को तीन से गुणा किया तो इक्यासी, और सत्ताईस को अगर पाँच से गुणा करेंगे तो सात पाँच पैंतीस, हासिल का तीन और दस और तीन तेरह, एक सौ पैंतीस, यानी इन दोनों में से वो दोनों नंबर होंगे। तो देखो यहाँ अपने पास सत्ताईस और दो सौ नवासी मिल रहा है, एक सौ नवासी मिल रहा है, तो ऑप्शन नंबर ए अपना राइट आंसर हो जाएगा। वो दोनों नंबर क्या है, सत्ताईस और एक सौ नवासी। अगर ये ऑप्शन नहीं होता तो फिर अपना आंसर होता है इक्यासी और एक सौ पैंतीस।
अगला क्वेश्चन अपना, यदि ए अनुपात बी बराबर तीन अनुपात चार, बी अनुपात सी बराबर पाँच अनुपात सात तथा सी अनुपात डी बराबर है आठ अनुपात नौ, तो ए डी किसके बराबर होगा? ठीक है, देखो यहाँ ए बी दे रखा है, बी सी दे रखा है और सी डी भी दे रखा है, हमसे पूछा है ए डी का मान। तो सबसे पहले यहाँ दे रखा है ए अनुपात, निकालना पड़ेगा हमें ए अनुपात बी अनुपात सी अनुपात डी, क्योंकि जो दे रखा है चारों का मान निकालने के बाद ही ए डी का मान आ सकता है। ठीक है, अब देखो ए बी कितना दे रखा है अपने पास, तीन अनुपात चार, तो ए बी के नीचे लिख दो तीन अनुपात चार। बी सी कितना दे रखा है, पाँच अनुपात सात, तो बी के नीचे पाँच और सी के नीचे सात लिख दो। और सी डी कितना दे रखा है, आठ अनुपात नौ, तो सी के नीचे आठ और डी के नीचे नौ। अब यहाँ देखो अपने पास कुछ खाली जगह दिख रही है, इस खाली जगह को हमें भरना है। और कैसे भरते हैं, जो बराबर में नंबर लिखा है उसको बराबर में लिख दो। जैसे यहाँ पाँच है तो यहाँ भी कितना लिखेंगे, पाँच। यहाँ आठ है तो यहाँ भी आठ और यहाँ भी आठ आएगा। और यहाँ अगर सात है तो यहाँ भी सात, और यहाँ चार है तो यहाँ भी चार और यहाँ भी चार। अब इनको आपस में गुणा कर दो। ठीक है, तो देखो पाँच दिया पंद्रह और पंद्रह को आठ से गुणा किया तो पंद्रह आंटी एक सौ बीस। ठीक है, और अगर हम आठ को पाँच से गुणा करेंगे तो आठ पाँच चालीस और चालीस को चार से गुणा किया तो एक सौ साठ। ठीक है, इसी तरह सात चौक अट्ठाईस और अगर अट्ठाईस को आठ से गुणा करेंगे तो आठ ट्वेंटी चौंसठ, हासिल का छः, आठ दूना सोलह और छः बाईस, दो सौ चौबीस। और लास्ट है अपने पास सात चौक अट्ठाईस और अट्ठाईस को अगर नौ से गुणा करेंगे तो आठ नौ बहत्तर और नौ दूना अट्ठारह और सात पच्चीस, दो सौ बावन। अब हमसे इसने पूछा है कि ए अनुपात डी बराबर क्या होगा, तो देखो ए की वैल्यू कितनी आई एक सौ बीस और डी की वैल्यू कितनी आई दो सौ बावन। अब ये जो कट रहा है इसको काट सकते हैं हम, यहाँ देखो दो से कट रहा है तो ये हो जाएगा साठ और ये एक सौ छब्बीस, और कट रहा है तो ये हो जाएगा अपने पास तीस और ये तिरसठ। ठीक है, और तीन से कट रहा है ये तीन दाए तीस और तीन दूना छः, तीन एक कम तीन, तो दस अनुपात इक्कीस। अब नहीं कट रहा है तो इसका जो ए अनुपात डी का रेशियो क्या होगा, दस अनुपात इक्कीस। ऑप्शन नंबर ए अपना करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन अपना कि किसी वस्तु को अड़तालीस रुपए में बेचने पर बीस प्रतिशत की हानि होती है, तो इस वस्तु को बीस परसेंट लाभ कमाने के लिए इसका विक्रय मूल्य क्या होगा। देखो बेचा कितने में, अड़तालीस में, तो बेचना क्या होता है, विक्रय मूल्य, तब उसको बीस परसेंट की हानि होती है। ठीक है, तो यहाँ पर देखो विक्रय मूल्य अपने पास दे रखा है अड़तालीस रुपये। ठीक है, और अगर हम प्रतिशत का विक्रय मूल्य देखते हैं तो बीस परसेंट हानि का मतलब क्या होता है कि सौ रुपये की चीज़ वो कितने में बेच रहा है, अस्सी रुपये में। ठीक है, तो यानी अगर प्रतिशत में विक्रय मूल्य कितना है अस्सी, तो वास्तव में कितना है विक्रय मूल्य अड़तालीस। ठीक है, एक लाइन अपने पास ये बन गई। अब इसने कहा कि वह इसको अगर बीस परसेंट लाभ पर बेचना चाहता है, तो अगर बीस परसेंट लाभ पर बेचेगा तो विक्रय मूल्य क्या हो जाएगा, यानी सौ की चीज़ वो कितने में बेच रहा है, एक सौ बीस में। तो अगर उसका विक्रय मूल्य प्रतिशत में एक सौ बीस है तो वास्तव में कितना होगा, एक्स। इसको क्रॉस मल्टीप्लाई कर दो, ये हो जाएगा अस्सी एक्स बराबर एक सौ बीस गुणा अड़तालीस, और ये अस्सी गुणा में कहाँ चला जाएगा, भाग के अंदर। अब जो कट रहा है उसको काट दो, जैसे जीरो से यहाँ जीरो कट गया, आठ का भाग अड़तालीस में छः बार और बारह को छः से गुणा किया तो बहत्तर, तो उसका विक्रय मूल्य क्या होगा, बहत्तर रुपये। ऑप्शन नंबर डी अपना करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन अपना, एक गांव की जनसंख्या बारह हजार है, यदि गांव में बावन प्रतिशत आदमी है तो गांव में औरतों की संख्या क्या होगी। देखो बावन परसेंट कौन है, मैन यानी पुरुष है, ठीक है। तो देखो हम प्रतिशत का सवाल है तो कुल कितना मान लेते हैं, उस गांव की जनसंख्या सौ है, सौ में से मैन कितने हैं बावन, तो वुमेन कितनी होगी यानी महिलाएं कितनी होगी अड़तालीस, क्योंकि सौ में सौ में से अगर बावन आदमी है तो अड़तालीस महिलाएं होगी। अब इसने कहा कि कुल जनसंख्या बारह हज़ार है तो कुल के नीचे लिख दो बारह हज़ार। तो बताओ महिलाओं की यानी औरतों की संख्या कितनी होगी, तो औरतों के नीचे एक्स मान के इसको क्रॉस मल्टीप्लाई कर दो तो एक्स बराबर हो जाएगा बारह हज़ार गुणा अड़तालीस बटा ये सौ गुणा में कहाँ चला जाएगा भाग में, क्योंकि एक्स के साथ जो नंबर होता है वो भाग में जाता है। दो जीरो से ये दो जीरो कट गया, अब अपने पास बचा एक सौ बीस और इधर अड़तालीस, तो एक सौ बीस को अड़तालीस से गुणा कर दो, ठीक है। तो यहाँ जीरो का जीरो आएगा, बारह अंटी छियानवे हासिल का नौ और बारह चौक अड़तालीस और अड़तालीस में अगर हम नौ जोड़ेंगे तो सत्तावन, ठीक है। तो उस गांव में महिलाओं की संख्या कितनी हो जाएगी, पाँच हज़ार सात सौ साठ। ऑप्शन नंबर बी अपना करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन अपना, ए और बी ने क्रमशः अस्सी हज़ार और साठ हज़ार रुपये के साथ एक व्यवसाय शुरू किया था। वर्ष के अंत में उनका जो लाभ होगा वो किस अनुपात में बांटा जाएगा। देखो लाभ हमेशा जितना धन वो लगाते हैं उसी अनुपात में लाभ बढ़ता है। तो ए ने लगाए अपने पास यहाँ अस्सी हज़ार रुपये और बी ने लगाए साठ हज़ार रुपये, ठीक है। तो इनका जो लाभ का अनुपात है वो भी अस्सी अनुपात अस्सी हज़ार अनुपात साठ हज़ार के अनुपात में होगा। तो जो कट रहा है उसको काट दो, जैसे यहाँ चार जीरो से ये चार जीरो कट गए और आठ और छः दो से कटता है, दो चौका आठ और दो तिया छः, तो उनका जो लाभ का अनुपात है वो चार अनुपात तीन में बटेगा। ऑप्शन नंबर डी अपना करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है अपना कि एक रेलगाड़ी खंभे को पार करने में 60 किलोमीटर प्रति घंटे की दर से 12 सेकंड लेती है तो रेलगाड़ी की लंबाई कितनी होगी। देखो एक रेलगाड़ी अगर कभी भी खंभे को पार करती है तो अपनी खुद की लंबाई या खुद की दूरी ही तय करती है और अपनी खुद की दूरी वो 12 सेकंड में तय करती है। तो बताओ रेलगाड़ी की लंबाई कितनी होगी। देखो यहाँ चाल दे रखी है साठ किलोमीटर प्रति घंटा। साठ किलोमीटर प्रति घंटे का मतलब क्या होता है, यहाँ पर सेकंड में आंसर पूछ रहा है, ठीक है, तो यहाँ पर जो दूरी है वो मीटर में जाएगा, ठीक है। तो साठ किलोमीटर के अंदर इधर लिखना है हमें दूरी, इधर लिखना है हमें समय। साठ किलोमीटर में जो टोटल मीटर है वो होते हैं साठ हज़ार मीटर, ठीक है, और समय एक घंटे के अंदर होता है हमेशा छत्तीस सौ सेकेंड, यानी वो साठ हज़ार मीटर की दूरी छत्तीस सौ सेकेंड में तय करता है। तो बताओ बारह सेकेंड के अंदर वो कितनी दूरी तय करेगी, एक्स क्रॉस मल्टीप्लाई कर दो इसको, ये हो जाएगा अपने पास छत्तीस सौ एक्स बराबर साठ हज़ार गुणा बारह, और ये छत्तीस सौ गुणा में कहाँ चला जाएगा, भाग के अंदर, जो कट रहा है उसको काट दो। यहाँ सबसे पहले दो जीरो से ये दो जीरो कट गया, बारह का भाग छत्तीस में तीन बार और तीन का भाग छः सौ में जाता है दो सौ बार, ठीक है। तो रेलगाड़ी की लंबाई कितनी होगी? 200 मीटर। ऑप्शन नंबर बी अपना राइट आंसर हो जाएगा। अगला सवाल है अपना कि पाँच आदमी 45 मीटर लंबी दीवार 9 दिन में बनाते हैं तो 30 मीटर लंबी वैसी ही दीवार पाँच दिन में कितने आदमी बनाएँगे? देखो यहाँ पर व्यक्ति, समय और उनका काम दे रखा है, तो सबसे पहले लिखा जाता है व्यक्ति, फिर बीच में आता है समय और लास्ट में आता है इनका काम, ठीक है। तो कितने व्यक्ति है? पाँच व्यक्ति। कितने दिन में? नौ दिन के अंदर कितना काम कर रहे हैं वो? पैंतालीस मीटर लंबी दीवार बनाते हैं। तो बताओ अगर तीस मीटर लंबी उनको दीवार बनानी है कितने दिन में? पाँच दिन में। तो बताओ कितने आदमियों की जरूरत पड़ेगी? एक्स, ठीक है। अब व्यक्ति और समय में हमेशा सीधा गुणा होता है और समय और काम अगर आ जाए या व्यक्ति और काम आ जाए तो यहाँ पर वज्र गुणा होता है। तो यहाँ देखो अगर हम इसको एक रो में देखते हैं तो ये सीधा गुणा होकर इससे वज्र गुणा हो रहा है और यहाँ सीधा गुणा होकर वज्र गुणा हो रहा है। तो एक्स के साथ क्या है अपने पास? पाँच और पैंतालीस, तो ये हो जाएगा एक्स इंटू पाँच इंटू पैंतालीस बराबर में पाँच इंटू नौ इंटू तीस, और ये दोनों गुणा में कहाँ चले जाएंगे? भाग के अंदर, ठीक है। तो पाँच इंटू पैंतालीस, ठीक है। अब जो कट रहा है उसको काट दो। देखो पाँच से ये पाँच कट गया और नौ का भाग पैंतालीस में पाँच बार और पाँच का भाग तीस में छः बार, तो कितने आदमियों की जरूरत पड़ेगी? छः आदमियों की। ऑप्शन नंबर डी अपना राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन अपना, यदि किसी धन का तीन से तीन बटा चार प्रतिशत की दर से दो से एक बटा तीन वर्ष का साधारण ब्याज अगर दो सौ दस रुपये है तो वह धन कितना होगा? देखो ब्याज का सवाल सिर्फ एक फॉर्मूले से सरल हो जाता है, पी गुणा टी गुणा आर अपॉन हंड्रेड बराबर होता है ऐसा ही। इससे सारे क्वेश्चन सरल हो जाते हैं, इसके अलावा कोई दूसरा याद करने की जरूरत नहीं है। देखो यहाँ हमें मूलधन पता नहीं है तो पी की जगह पी रहने दो। टाइम कितना दे रखा है? दो से एक बटा तीन वर्ष, तो ये मिश्र भिन्न में इसको सरल कर लो, यानी दो से एक बटा तीन का मतलब तीन दूना छः और एक सात बटा तीन। दर दे रखी है तीन से तीन बटा चार परसेंट, तो अगर इस मिश्र भिन्न को हम सरल करते हैं तो ये हो जाएगा अपने पास चार तिया बारह और तीन पंद्रह बटा चार। अब प्रतिशत में है तो देखो यहाँ पर नीचे चार ऑलरेडी आ रखा है तो इसको चार सौ कर लो, ठीक है, सौ से गुणा हो रहा है, ये हो जाएगा अपने पास पंद्रह बटा चार सौ, ठीक है, और ब्याज दे रखा है इसका दो सौ दस। अब यहाँ से हमें पी की वैल्यू पता करनी है, तो इसके नीचे कुछ नहीं तो एक मान के इसको क्रॉस मल्टीप्लाई कर दो। तो पी के साथ क्या है अपने पास, देखो ये सीधा गुणा हो रहा है सीधा, तो ये जाएगा पी इंटू सात गुणा पंद्रह बराबर में है तीन गुणा चार सौ गुणा दो सौ दस, और ये दोनों गुणा में कहाँ चले जाएंगे भाग के अंदर सात इंटू पंद्रह। अब जो कट रहा है उसको काट दो। देखो सात का भाग किस में जाता है, तीन बार जीरो का जीरो, ठीक है, और तीन का भाग पंद्रह में जाता है पाँच बार, और पाँच का भाग तीस में जाता है छः बार, ठीक है। अब बचा अपने पास चार सौ और छः, चार सौ को छः से गुणा कर लो, छः चौका चौबीस, दो जीरो का दो जीरो, तो मूलधन कितना हो जाएगा चौबीस सौ रुपये। ऑप्शन नंबर सी अपना राइट आंसर हो जाएगा।
अगला सवाल है अपना, दो व्यक्तियों की आयु का अंतर बीस वर्ष है। पाँच वर्ष पहले बड़े व्यक्ति की आयु छोटे व्यक्ति की आयु से पाँच गुना थी, तो उनकी आयु कितनी वर्षों में है, ठीक है। है का मतलब वर्तमान की पूछ रहा है ये। तो देखो यहाँ पर अंतर दिया है इन्होंने बीस वर्ष। अंतर का मतलब क्या होता है कि ए है और ये बी है। बीस वर्ष का अंतर दे रखा है, मतलब जो ए है वो बी से कितना बड़ा है, बीस साल बड़ा है। तो हम बी की आयु को क्या मान लेते हैं, एक्स, तो ये क्या हो जाएगा, एक्स प्लस बीस, ठीक है, ये से बीस साल बड़ा है। अब इसने कहा पाँच वर्ष पहले, तो दोनों में से पाँच पाँच साल माइनस कर दो, तो एक ही हो जाएगी अपने पास एक्स प्लस बीस माइनस पाँच और बी की हो जाएगी एक्स माइनस पाँच, ठीक है। ये पाँच साल पहले की आयु है। क्या कहा इसने, छोटे व्यक्ति की जो आयु है वो पाँच गुना थी, छोटे व्यक्ति की आयु से पाँच गुना थी। तो पाँच गुणे का मतलब अगर ये छोटा एक है तो ये कितना होगा, पाँच, या फिर जो छोटा होता है उसको पाँच से गुणा कर दो, ये बराबर हो जाएंगे। और नहीं करना चाहते हो तो यहाँ वज्र गुणा कर दो, तो ये हो जाएगा देखो एक्स प्लस बीस माइनस पाँच, तो बीस में से पाँच गया तो कितना बचा अपने पास यहाँ पंद्रह, तो ये हो जाएगा एक्स प्लस पंद्रह, जिसको एक से गुणा किया तो एक्स प्लस पंद्रह ही आएगा, आ, बराबर पाँच को एक से गुणा किया तो पाँच एक्स माइनस पाँच को पाँच से गुणा किया तो पच्चीस। एक्स एक्स एक तरफ कर दो और नंबर नंबर एक तरफ कर दो, तो ये एक्स यहीं रहेगा, इधर आएगा तो माइनस का पाँच एक्स बराबर ये माइनस का पच्चीस यहीं रहेगा और ये प्लस का पंद्रह इधर आएगा तो माइनस का पंद्रह हो जाएगा, ठीक है। एक्स में से पाँच एक्स गया तो माइनस चार एक्स बराबर माइनस का पच्चीस और माइनस का पंद्रह माइनस का चालीस हो गया, माइनस माइनस कैंसिल हो गया, चार गुणा में कहाँ चला जाएगा भाग में, और चालीस में चार का भाग कितनी बार जाता है, दस बार। एक्स की वैल्यू कितनी आई, दस, मतलब बी दस साल का है और ये से बीस साल बड़ा है तो ये कितने साल का हो जाएगा, तीस साल का। तो ऑप्शन नंबर ए अपना करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है अपना कि किसी सिलेंडर का पार्श्व पृष्ठ क्षेत्रफल एक हज़ार छप्पन सेंटीमीटर स्क्वायर है तो उसकी ऊंचाई सोलह सेंटीमीटर, तो उसकी त्रिज्या कितनी होगी। देखो एक पार्श्व पृष्ठ क्षेत्रफल सिलेंडर किसको बोलते हैं, बेलन को, और ये होता है इसका वक्र पृष्ठ का क्षेत्रफल, और बेलन का वक्र पृष्ठ क्या होता है, टू पाई आर एच, और ये बराबर है किसके, एक हज़ार छप्पन के, ठीक है। तो यहाँ से हम अपने पास एच भी दे रखा है, इसकी हाइट कितनी है, सोलह सेंटीमीटर, तो ये हो जाएगा दो पाई की वैल्यू होती है हमेशा बाईस बटा सात, और रेडियस हमें पता करनी है, और एच दे रखी है सोलह बराबर है एक हज़ार छप्पन। इसको क्रॉस मल्टीप्लाई कर दो यहाँ से, तो आर के साथ क्या है अपने पास, यहाँ देखते हैं दो बाईस आर और सोलह ये एक साथ है, तो यहाँ हो जाएगा अपने पास आर बराबर सात गुणा दस छप्पन बटा दो गुणा बाईस गुणा सोलह, ठीक है। जो जो संख्या आर के साथ है वो कहाँ चली जाएगी, भाग के अंदर। अब इसमें से जो कट रहा है उसको काट दो, ठीक है। सबसे पहले इसको दो से काटते हैं, ये हो जाएगा अपने पास दो पाँच दस और दो दूना चार, एक बच गया यहाँ पर, दो अट्ठे सोलह, पाँच सौ अट्ठाईस, ठीक है। और कट रहा है दो से, ये हो जाएगा ग्यारह और ये हो जाएगा अपने पास दो दूना चार, एक बच गया दो छक्के बारह और दो चौक आठ, ठीक है। अब दो सौ चौंसठ के अंदर क्या ग्यारह का भाग जाता है, देखो ग्यारह एक कम ग्यारह, ग्यारह दूना बाईस, बच गया चार, ग्यारह चौक चौवालीस, चौबीस बार, ठीक है। चौबीस और सोलह किससे करते हैं, आठ से, तो आठ दूना सोलह और आठ तिया चौबीस, ठीक है। अब अपने पास ऊपर आया सात तिया इक्कीस बटा दो, और इक्कीस का आधा क्या होता है दस पॉइंट पाँच, तो उसकी रेडियस कितनी हो जाएगी दस पॉइंट पाँच सेंटीमीटर। ऑप्शन नंबर बी अपना करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन अपना, एक आयत की परिमिति 100 मीटर है तो उसकी चौड़ाई 20 है तो क्षेत्रफल क्या होगा। देखो एक आयत है और उसकी परिधि कितनी देर की है 100 मीटर। परिधि क्या होती है दो कोष्टक लंबाई प्लस चौड़ाई, और ये बराबर है 100 मीटर, ठीक है। और इसने कहा कि इसकी चौड़ाई 20 है तो चौड़ाई की जगह कितना लिख दो 20, तो ये हो जाएगा, देखो दो गुणा में भाग में चला जाएगा, कितना आया अपने पास 50, यानी लंबाई प्लस चौड़ाई बराबर है 50, जिसमें से चौड़ाई कितनी है 20, तो ये हो जाएगा लंबाई प्लस चौड़ाई की जगह 20 बराबर है 50, ये प्लस का इधर आएगा तो लंबाई हो जाएगी इसकी 50 माइनस 20, तो लंबाई कितनी बची 30, यानी एक आयत है जिसकी लंबाई है 30 और चौड़ाई है 20। ये उसका क्षेत्रफल पूछ रहा है, तो क्षेत्रफल क्या होता है लंबाई गुणा चौड़ाई, ठीक है। तो लंबाई है 30 और चौड़ाई है 20, आपस में गुणा कर दो, तीन दूना छः, दो जीरो का दो जीरो, तो 600 स्क्वायर मीटर उसका क्षेत्रफल होगा। ऑप्शन नंबर डी अपना करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन अपना one minus cos square theta बराबर क्या होगा। तो देखो एक फॉर्मूला होता है अपने पास कि sine square theta plus cos square theta बराबर होता है एक, ठीक है। अब देखो हम अगर कोस को उधर भेज देते हैं तो साइन स्क्वायर थीटा बराबर हो जाएगा one minus cos square theta. तो यही पूछ रहा है हमसे कि one minus cos square theta बराबर क्या होता है sine square theta. Option number C अपना करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन अपना x cube plus seven k x square minus four k x plus twelve का एक गुणनखंड एक्स प्लस तीन है तो के का मान क्या होगा। देखो अपने पास ये जो समीकरण दे रखी है x cube plus seven k x square minus four k x plus बारह, और इसका एक गुणनखंड क्या है एक्स प्लस तीन, ठीक है। अब इसका एक गुणनखंड है मतलब इसके अंदर एक्स प्लस तीन का भाग जाता है, तो यहाँ पर हम बराबर एक्स को लिख सकते हैं, ये प्लस का तीन इधर आएगा तो माइनस का तीन, ठीक है। इसका गुणनखंड अगर एक्स प्लस तीन है तो एक्स का मान क्या हो जाएगा माइनस का तीन। अब जहां पर भी एक्स दिखे वो माइनस तीन लिख दो, तो ये हो जाएगा अपने पास फर्स्ट में माइनस तीन का क्यूब प्लस सात के, यहाँ पर माइनस तीन का स्क्वायर माइनस चार के और तीन एक्स की जगह लिखेंगे माइनस का तीन प्लस बारह बराबर क्या होगा, ठीक है। अब देखो माइनस तीन का क्यूब करते हैं तो किसी भी संख्या का अगर हम क्यूब करते हैं, अगर वो माइनस में है तो उसका आंसर भी माइनस में आता है, स्क्वायर प्लस में आता है और क्यूब माइनस में आता है। तीन का क्यूब होता है सत्ताईस, तो ये आएगा माइनस का सत्ताईस, ठीक है। और यहाँ देखो प्लस तीन का स्क्वायर होता है नौ, ठीक है, यहाँ पर तीन का स्क्वायर क्या है नौ, और नौ को सात से गुणा करेंगे तो देखो तीन का स्क्वायर ये माइनस का तीन है तो ये प्लस में नौ आएगा, ठीक है, और नौ को सात से गुणा करेंगे तो ये आ जाएगा तिरसठ के, ठीक है। इसी तरह माइनस तीन को अगर माइनस चार से गुणा करेंगे तो ये हो जाएगा माइनस का माइनस माइनस प्लस का बारह के, और इधर प्लस बारह बराबर है ज़ीरो, या खाली छोड़ दो इसको, बराबर में हमें निकालना है। देखो यहाँ पर ये प्लस का बारह है और माइनस का सत्ताईस है, ठीक है, और इधर तिरसठ के है प्लस का और प्लस का बारह के, तो तिरसठ के और बारह के दोनों प्लस में जुड़ जाएंगे, ये हो जाएगा अपने पास पचहत्तर के, और अगर हम बारह में से सत्ताईस को माइनस करेंगे तो क्या बचेगा, माइनस का पंद्रह बराबर है ज़ीरो। ये माइनस का पंद्रह इधर आएगा तो ये हो जाएगा अपने पास पचहत्तर के बराबर प्लस का पंद्रह, और पचहत्तर गुणा में कहाँ चला जाएगा, भाग के अंदर। अब देखो ये नंबर कट रहा है तो पंद्रह से कट रहा है, पंद्रह एकम पंद्रह और पंद्रह का भाग पचहत्तर में पाँच बार, तो के की वैल्यू कितनी आई, एक बटा पाँच। ऑप्शन नंबर बी अपना राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन है और ये मैथ का लास्ट क्वेश्चन है, ये आपके लिए छोड़ता हूँ कि प्रथम नौ अभाज्य संख्याओं का योग कितना होगा, ठीक है। अभाज्य संख्या ऐसी संख्या जिसमें सिर्फ खुद का ही भाग जाता है, तो पहली जो नौ अभाज्य संख्या है उनका योग कितना होगा। इस क्वेश्चन का आंसर आप मेरे को फटाफट कमेंट के अंदर दो। और लास्ट पार्ट अपना रीजनिंग का, रीजनिंग का क्वेश्चन नंबर 46 है कि 10 मार्च 2001 को रविवार हो तो 10 मार्च 2010 को कौन सा वार होगा, ठीक है। देखो यहाँ पर इसमें आठ नौ साल का गैप डालकर पूछा है, तो इस सवाल को कैसे करते हैं, जहाँ पर बहुत सालों का अंतराल आ जाए तो यहाँ इसको करने का तरीका है वर्षों का अंतर प्लस लीप वर्ष बटा सात, ठीक है। अब देखो 2010 और 2001 में अंतर कितना है, नौ साल का, ठीक है, और इसके बीच में कितने लीप वर्ष आए, तो दो दो हज़ार चार आता है, एक दो हज़ार आठ आया, ठीक है, तो ये दो लीप वर्ष आए, तो ये लिख दो दो बटा सात, तो नौ और दो कितना होता है, ग्यारह बटा सात। अब देखो इसका भाग कितनी बार जा रहा है वो हमें नहीं लेना है, जो शेष बचता है वो हमें लेना है, ठीक है। तो देखो ग्यारह में अगर सात का भाग देते हैं तो एक बार जाता है और कितना शेष बचता है, चार, ठीक है। वो चार दिन रविवार के अंदर जोड़ दो, ठीक है। तो रविवार में अगर चार जोड़ते हैं तो रविवार के बाद आ, सोम, मंगल, बुध और गुरु, तो 10 मार्च 2010 को कौन सा वार होगा, गुरुवार। ऑप्शन नंबर ए अपना राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन अपना, एक व्यक्ति चार किलोमीटर पूर्व दिशा में चलकर बाएं मुड़ता है और चार किलोमीटर चलता है, पुनः बाएं मुड़कर चार किलोमीटर चलता है। अब बताओ किस दिशा की ओर मुंह उसका मुंह है, ठीक है। देखो हमेशा इधर पूर्व दिशा होती है, इधर पश्चिम, ऊपर उत्तर और नीचे दक्षिण, ठीक है। और ये हमेशा चलना है हमें सेंटर से। इसने कहा कि एक व्यक्ति चार किलोमीटर पूर्व दिशा में चलता है, तो इधर ये चला चार किलोमीटर, ठीक है। फिर इसने कहा कि वे बाएं मुड़ता है, बाएं मुड़ने का मतलब ऊपर की तरफ मुड़ा। देखो इसका मुंह इधर है तो इसका बायां ऊपर की तरफ होगा, और इधर मुड़ा और ये फिर चार किलोमीटर चला। अब देखो इसका मुंह उत्तर की तरफ है, फिर बाएं मुड़ा तो बाएं मतलब इधर मुड़ेगा ये और चार किलोमीटर चलेगा। तो बताओ अब उसका मुंह किस दिशा में है? तो देखो मुंह इधर है और इधर कौन सी दिशा है? पश्चिम दिशा। तो ऑप्शन नंबर डी अपना करेक्ट आंसर होगा, उसका मुंह है पश्चिम दिशा में। अगला क्वेश्चन है अपना कि खाली स्थान को भरो। देखो एक सीरीज दे रखी है अपने पास, ए सी बी डैश दे रखा है यहाँ पर, सी ई फिर खाली जगह एफ और फिर खाली जगह। तो इन खाली जगह में क्या आएगा? देखो यहाँ सबसे पहले देखो ए के बाद सी आ रहा है, क्या कर रहा है ये? अगर यहाँ देखते हैं हम तो दो प्लस कर रहा है, फिर सी के बाद क्या आ रहा है? बी, तो ये क्या कर रहा है? एक माइनस कर रहा है, ठीक है, दो प्लस एक माइनस। तो ये सीरीज अगर हम आगे चलाते हैं तो बी का अगर हम दो प्लस करते हैं तो अपने पास आता है डी, ठीक है, और डी का अगर हम एक माइनस करते हैं तो अपने पास सी आता है। फिर सी का अगर हम दो माइनस करेंगे तो अपने पास, दो प्लस करेंगे तो अपने पास क्या आएगा? ई। देखो सी का दो प्लस करने पर ई आ रहा है, और फिर ई का अगर हम दो माइनस करते हैं तो अपने पास, एक माइनस करते हैं तो अपने पास आता है डी, ठीक है, और फिर डी का अगर हम दो प्लस करते हैं तो अपने पास एफ आता है, और एफ का अगर एक माइनस करते हैं तो अपने पास ई आता है, ठीक है। तो हमने खाली जगह में क्या क्या भरा, एक बार डी आया, फिर दूसरी बार भी डी और तीसरी बार ई, तो खाली जगह पे क्या आएगा? डी ई ई, ठीक है। और या फिर ऐसे भी कर सकते हो कूद कूद कर, देखो ए के बाद बी, बी के बाद सी और सी के बाद डी आएगा यहाँ, ठीक है, फिर डी के बाद ई, कूद कूद के चलने पर इस तरीके से आ रहा है, ठीक है। और अगर हम इस अंदर वाली दूसरी वाली सीरीज को देखते हैं तो सी के बाद डी, डी के बाद ई, ई के बाद एफ आ रहा है। तो देखो यहाँ खाली जगह पे क्या आया, डी, डी और ई। ऑप्शन नंबर ए अपना राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन अपना कि 0.16 रेशियो 0.0016 से तो 1.02 का क्या होगा। देखो ये रीजनिंग के अंदर है तो इसमें लॉजिक से होगा ये। देखो यहाँ पर पॉइंट के बाद दो संख्या आती है और यहाँ पॉइंट के बाद चार संख्या आ गई। क्या क्या इसने कि ये जो पॉइंट यहाँ पर था इसको दो अंक बढ़ाकर आगे कर दिया, तो यहाँ भी सेम काम करना है। पॉइंट यहाँ पर है, इसको दो अंक आगे बढ़ाकर यानी चार अंक छोड़ के पॉइंट लगा दो। तो देखो अपने पास 102 तो वैसे ही है, एक जीरो लगा दो, हो गए चार अंक, यहाँ छोड़कर पॉइंट लगा दो, तो अपना आंसर क्या होगा, point zero one zero two. Option number C अपना राइट आंसर होगा। और लास्ट क्वेश्चन है आज का अपना कि एक, पाँच, इक्कीस, सत्तावन और एक सौ इक्कीस का अगला पद क्या होगा, ठीक है। अब देखो श्रेणी क्रम के जितने भी सवाल आए उनमें हमेशा उनका अंतर निकालने की कोशिश करो, ठीक है। देखो एक के बाद पाँच आ रहा है तो यहाँ पर ये चार प्लस कर रहा है, ठीक है। पाँच के बाद इक्कीस आ रहा है तो यहाँ पर ये सोलह प्लस कर रहा है। इक्कीस के बाद सत्तावन आ रहा है, यहाँ पर ये छत्तीस प्लस कर रहा है, और सत्तावन के बाद एक सौ इक्कीस आ रहा है तो यहाँ पर ये चौंसठ प्लस कर रहा है। तो देखो आगे कितना प्लस करेगा, हम देखते हैं चार, सोलह, छत्तीस और चौंसठ, सारे स्क्वायर नंबर है। ये होता है दो का स्क्वायर, ये होता है चार का स्क्वायर, छः का स्क्वायर और आठ का स्क्वायर। तो दो, चार, छः, आठ के बाद क्या आएगा, दस का स्क्वायर, और दस का स्क्वायर होता है सौ। अगर सौ हम एक सौ इक्कीस में जोड़ देंगे तो अगला पद क्या आएगा, दो सौ इक्कीस। तो ऑप्शन नंबर डी अपना राइट आंसर हो जाएगा। तो आज के वीडियो में इतना ही। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो इस वीडियो को लाइक करना और नए हो चैनल पे चैनल को सब्सक्राइब करना, और जितने भी आपके नंबर आए ईमानदारी से वो नंबर आप मेरे को कमेंट में बताएंगे। मिलते हैं किसी एक और नई वीडियो के साथ, तब तक अपना ख्याल रखिए। जय हिंद, जय भारत।